जब कानून बनाने से तीन तलाग खतम हो सकता है इस देश की रियासते खतम हो सकती है तो कानून बनाने से जातियां भी खतम होगी इस देश का हर गरीब आदमी गरीब व्यक्ति और जो कमेरा वर्ग है वो यह चाहता है कि इस देश से जातियां समाब तो सब भाई चारे से र सकते हैं कि नमस्कार मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं जनीत अवाज अभी मौजूद है दिली के जंतर मंतर पर और हमारे साथ मौजूद है आपके अपनी पार्टी पिपल्स के जो है राश्टिया अध्यक्षिजित क्या कुछ कहना चाहेंगे आपके प्रदर्शन के बारे में जिसके लिए जन्तर मौजूद है को आज ग्यापन देने आए हैं कि इस देश से जातियां समाप्स की जाएं जाती उन्मूलन कानून को लेके कास्ट अबलिशन एक वी वी आस्ट प्रेजिएंट ऑफ इंडिया तो डिरेक्ट इसेंटल गोर्में तो ब्रिंग ए कास्ट अबलिशन बिल इन्दी पार्लेमें जाती के अधार पर वह कुछ नहीं कहती है अगर आपको लगता है कि मंदिर जाने से आप रास्ट पती बन गी है देश की पर्थम नागरी के और फिर भी आपको मंदिर में जाने की जुरूत है तो इससे बड़ी बात आप क्या कर सकते हैं तो क्या मंदिर में नहीं जाने चाहिए? देखें मंदिर में जाना ना जाना यह किसी की परसनल आस्ता है वो ताम जाम से नहीं अगर आप भगवान को पूछते हैं तो आप अपने घर में पूछ सकते हैं न उसको उसके लिए दिखावा क्यों? तो क्या लगता है कानून बना देने से जातिया खतम हो सकता है इस देश की रियासते खतम हो सकती है तो कानून बनाने से जातिया भी खतम होगी और आभी तक हम लोग के गरीब लोगों के दिमाग से यही सवाल निकालना चाहते है कि वो अपने दिमाग से डर निकाल दें, कि जातियां खतम नहीं हो सकती, इस देश का हर गरीब आदमी, गरीब व्यक्ति, और जो कमेरा वर्ग है वो यह चाहता है कि इस देश से जातियां समाब तो सब भाई चारे से रहे हैं। सम्मिधान में बराबरी का अधिकार दिया गया है, क्या बराबरी मिल गई है लोगों को? उसी बराबरी के लिए तो कास्टाबरी सने बात करें हैं हम लोग? अभी भी जो है संगर्स करना पड़ रहा है बराबरी के लिए? संगर्स सद्यों पुरानी व्यवस्ता को तोड़ने के लिए आपको सदियों तक ही संगर्ज करना पड़ेगा तो आप ने सुना ये आम आदमी पिपल्स के जो है आपके अपनी पार्टी पिपल्स के राष्ट्रिय अध्यक्ष हैं और इनका साफतोर पर ये ग्यापन सोपने जा रहे हैं राष्ट्रपति को जिसमें इनका साफतो पर मांग है कि जो है भारत से जाती वेवस्था वो खत्म होनी चाहिए क्योंकि हमारा देश जो है जाती में और धर्म में समुदाय में एक दूसरे के खिलाफ नफरती जो है वो कानून चल रहे है नफरत में सब आगे बढ़ते जा रहे हैं जाती में फस कर रहे गया है और जाती के कारण जाती में आपस में लड़ने के कारण जो है विकाश जो है वो रुक गया है तो पूरी तरह से जो जाती जो है वो भारत से खत्म होनी चाहिए और कोई भी उच नीच का भेद भाव जो है वो खत्म होनी चाहिए एक तरह से कहा जाता है कि भारत जो है जाती आसीष के साथ ड्यूटी गरीज जन्हीतावाज